नमस्कार मित्रों, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड केशव। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं shivratri पर किए जाने वाले महा उपायों के बारे में। यूं तो आपने कई shivratri के उपाय देखे होंगे, पर यह उपाय कुछ खास है। पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में अब हम रेगुलरली कुछ ना कुछ नई नई इंफॉर्मेशंस, कुछ नए वीडियोस आपके साथ शेयर करेंगे। बीच में मैं यूट्यूब से थोड़ा सा आउट हो गया था व्यस्तता के कारण। अब जो है यूट्यूब में काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली हैं और उन वीडियोस का आपको लाभ मिले, इसलिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए। और फ्रेंड्स, पहली बात, हम इस चैनल को मोनेटाइज बिल्कुल नहीं करते हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य धन प्राप्ति नहीं, आपका भरोसे की प्राप्ति है। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि अभी यूट्यूब पे आप पैसा कमाने लगे हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो में मैं बता रहा हूँ, मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं है और ना मैं कभी करने का प्रयास किया है, क्योंकि हम लोग जो है आपकी लिए ये ज्योतिष के जो उपाय ला रहे हैं, आपकी भलाई के लिए ला रहे हैं, आपके ट्रस्ट के लिए ला रहे हैं। बाकी हमारा उद्देश्य धन प्राप्ति इससे नहीं है। आपको मैं पहले ही क्लैरिफाई करना चाहूंगा। shivratri पे किए जाने वाले महा उपाय। shivratri को बहुत सारे लोग बोलते हैं भगवान शिव का प्रकट्य दिवस है, भगवान शिव का जन्मदिन है। भगवान शिव का जन्मदिन shivratri पे नहीं मन सकता। जो जब पृथ्वी नहीं थी तब भी वो था, जब पृथ्वी है तब भी वो है, जब पृथ्वी नहीं रहेगी तब भी वो ही रहेगा। सत्यम शिवम, भगवान शिव जो है सत्य के समान है। जब जब ये पृथ्वी थी तब भी वो थे, जब ये नहीं रहेगी तब भी वो रहेंगे, और जब ये पृथ्वी हो रही है तो भी वही है। तो इसलिए भगवान शिव तो अनादिकाल से इस पृथ्वी को बनाते हैं, बिगाड़ते हैं, पालन करते हैं। सृष्टि स्थिति लय करने वाले भगवान शिव ही हैं। तो भगवान शिव का जन्मदिन नहीं हो सकता, या किसी भी देवी देवता का जन्मदिन नहीं होता, अवतारों का जन्मदिन होता है। जैसे भगवान कृष्ण के अवतार का जन्मदिन होता है, भगवान विष्णु के अवतार जो है कृष्ण जी, उनके जन्मदिन मनाया जाता है, वो अवतार हुए, उस दिन उन्होंने अवतरण लिया। और भगवान जो आदि है, अनंत है, ब्रह्मा विष्णु ये सब जो महेश है, ये अनंत है। तो बहरहाल शव से शिव बनने का जो यह दिन है, यही shivratri है। शिव और पार्वती का विवाह इस दिन हुआ था, इसी दिन को shivratri कहा जाता है। shivratri में दिन की पूजा का इतना महत्व नहीं होता। आप दिन में पूजा करिए, आपको बिल्कुल आप पूजा कर सकते हैं, परंतु shivratri इसका नाम है, इसमें रात्रि का महत्व है। तो इस shivratri में ऐसा क्या किया जाए जिससे आपको विशेष फल की प्राप्ति हो? सिंपल सा रेमेडी आपको देता हूं। जो प्रदोष काल होता है, 45 मिनट्स बिफोर सनसेट, 45 मिनट्स आफ्टर सनसेट, जो ये 90 मिनट्स का समय होता है, इस समय में भगवान शिव और पार्वती बैल पर बैठते हैं, नंदी पर बैठ करके विश्व का भ्रमण करते हैं और देखते हैं जो उनकी पूजा कर रहा है तो भगवान उसको ब्लेसिंग्स देते हैं। भगवान बोलते हैं कि भैया तेरे घर में अन्न धन की कभी कमी ना हो, तेरी समस्त मनोकामना मैं पूर्ण करता हूं। तभी कहते हैं संध्या काल के समय कुछ और चीजें ना करके भगवान की उपासना करनी चाहिए, क्योंकि भगवान शिव इस समय पर नंदी पर बैठ करके माता उमा के साथ विचरण करते हैं, घूमते हैं। इस समय पे शिवालय जाइए, शिवालय में घी का दिया अर्पित कीजिए और आप हो सके तो ऑड नंबर्स में अगर बेलपत्र हो उनको भिगा करके कुमकुम, कुमकुम उसके ऊपर डाल दीजिए उसको, या फिर कुमकुम में लगा करके भगवान शिव को अर्पित करिए। मंत्र क्या होगा? ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः, ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः। इस मंत्र में दोनों उमा और महेश्वर दोनों का ही नाम आया है और इस मंत्र के जप से आपको दोनों की ही कृपा की प्राप्ति होगी। फिर क्या करेंगे, शिवालय में बैठ करके एक कोने में बैठ जाइए, आपका मुख जो है उत्तर दिशा की तरफ हो, आपका मुख उत्तर दिशा की तरफ हो। anand lahri पढ़ सकते हैं या सौंदर्य लहरी का आप पाठ कर सकते हैं। anand lahri और सौंदर्य लहरी का जब आप पाठ करेंगे तो आपको इससे विशेष शिव और पार्वती की कृपा की प्राप्ति होगी। ये सरल उपाय मैं आपको बता रहा हूं, इस सरल उपाय को आप करिए, आपका जीवन सुधर जाएगा। रात्रि 12 बजे अगर आपने इस समय पे कर लिया तो बहुत अच्छा। अब रात्रि 12 बजे अगर आप करना चाहें तो क्या करें, जो मध्याह्न का समय होता है eleven to one, eleven to one का जो ये, अ, 3 घंटे का टाइम है, इस टाइम में आप क्या कर सकते हैं, इस टाइम में आप जो है भगवान शिव को जो है जल अर्पित करें, बेलपत्र अर्पित करें और भोजन वस्तु, भोज करने की वस्तु, पका हुआ भोजन, कुछ भी पका हुआ भोजन, सबसे बढ़िया खीर, खीर इस समय पे अगर आप अर्पित करते हैं तो विशेष लाभ मिलता है। खीर अर्पित करिए और इसी मंत्र का जप करें, ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः, ओम उमा महेश्वराभ्याम नमः, इस मंत्र का जप करेंगे। फिर क्या करा जाएगा, इस मंत्र का जप करने के बाद आप जो है shiv mahimnq स्त्रोत, जो पुष्पदंत जी महाराज द्वारा रचित है, shiv mahimnq स्त्रोत का पाठ कीजिए और भगवान शिव से प्रार्थना करें, अपने कल्याण हेतु भगवान शिव से प्रार्थना करें, हे भगवान शिव मेरा कल्याण करें। और कुछ नहीं मांगेंगे, भगवान से बोले बस मेरा कल्याण कर दो भगवान, अपनी कृपा मेरे को प्रदान कर दो। लोग बोलते हैं मुझे धन चाहिए, मुझे मान सम्मान चाहिए, मुझे ये चाहिए वो चाहिए। अगर शिव मिल जाए तो सब कुछ आ जाएगा, शिव मिल जाए तो सुंदर गति मिल जाएगी, और क्या चाहिए। तो आशा करता हूं आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी हो। मुझे दीजिए इजाज़त और प्लीज़ इस चैनल को सपोर्ट कीजिए, हमें आपको सपोर्ट की बहुत आवश्यकता है। नमस्कार।